हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ समोसे की रेसिपी। हैरान हो गए ना देख के ये ये कैसा समोसा है। ये है बिल्कुल नए स्टाइल का समोसा, बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्ट में। और इसे बनाना इतना आसान है कि एक बार में आप काफ़ी सारे समोसे बना सकते हैं और टाइम की बचत कर सकते हैं। लाजवाब होते हैं खाने में, मेहमानों को खिलाएंगे तो वो भी तारीफ़ करते नहीं रुकेंगे। बच्चे तो प्लेट साफ कर जाएंगे, देखने में इतने सुंदर, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो आइए देख लेते हैं इसे मैंने कैसे बनाया।
हाय एवरीवन, मैं गीता वर्मा Geetakinnu Recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने गैस पे कढ़ाई रख ली है, जिसके अंदर मैं दो से तीन चम्मच तेल डाल रही हूँ और तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ हाफ टी स्पून जीरा, एक टीस्पून के करीब यहाँ पे मैंने कुटा हुआ साबुत धनिया डाला है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब इसके अंदर मैं डालूँगी एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च, एक टीस्पून गरम मसाला, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। मसालों को अच्छे से पका लेंगे, ज़्यादा देर नहीं पकाना, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ पाँच उबले हुए आलू मैश करके, इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये जो हमारी स्टफिंग तैयार होने वाली है बहुत ही टेस्टी लगती है, बिल्कुल मार्केट जैसे जैसे हलवाई के समोसे आप खाते हैं ना, वैसे ही टेस्ट आने वाला है। इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ मसालों के साथ और इसे हमें थोड़ा सा भूनना है। यहाँ पे मैंने थोड़े से मोटे टुकड़े छोड़े हैं आलू के, जो कि बहुत टेस्टी लगते हैं। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसे पूरा मैश कर सकते हैं। तो मैंने थोड़े थोड़े से मोटे टुकड़े छोड़ दिए और यहाँ पे थोड़ा सा मैं ऐड करने वाली हूँ कसूरी मेथी, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसे हमें थोड़ा सा मसल के ऐड करना है, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाता है स्टफिंग में। अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ चिंकी चाट मसाला एक टीस्पून के करीब और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और यहाँ पे हमारी स्टफिंग बिल्कुल रेडी हो गई है, इसे मैं ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूँ। अब हम डो तैयार करेंगे। डो के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम मैदा लिया है। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी अजवाइन एक टीस्पून, नमक ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, तेल ऐड कर रही हूँ मैं, ये वन फोर्थ करीब कप के करीब है और अगर मैं इसको वेट में बताऊँ तो फिफ्टी ग्राम्स।
यहाँ पे मैं इसे थोड़ा थोड़ा ऐड कर रही हूँ तेल और अच्छे से मिक्स करती जा रही हूँ। दोनों हाथों का इस्तेमाल करते हुए अच्छे से इसे मिक्स करें ताकि कहीं से भी सूखा मैदा ना रह जाए। अब मैं पानी ऐड कर रही हूँ। पानी नॉर्मल टेम्परेचर का है, ना गर्म ना ठंडा, नॉर्मल है। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और एक मीडियम सॉफ्ट डो हमें तैयार करना है। बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए डो और बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं होना चाहिए, सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए। तो थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और आटे को गूंथते जाएंगे। तो यहाँ पे हमारा डो तैयार हो गया, पर अभी आपको ये फटा-फटा सा नज़र आ रहा होगा, तो इसे हमें थोड़ा सा चिकना करना है। तो मैं यहाँ चॉपिंग बोर्ड पे इसे अच्छे से मसल लूँगी, जिससे कि बहुत ही ज़्यादा चिकना हो जाएगा और थोड़ा सा सॉफ्ट भी हो जाता है। तो ये देखिए थोड़ा सॉफ्ट हो गया, बस इस तरह का डो हमें चाहिए। बस ध्यान रहे ये फटा-फटा नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे मैं इसके दो पार्ट्स कर लूँगी और मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से समोसे आप बना सकते हैं। एक ही बार में कई कई सारे समोसे आपके रेडी हो जाएंगे। यहाँ पे मैंने ये बड़ा सा डो ले लिया है और इसे मैं बेल लूँगी जितना बड़ा मैं बेल सकती हूँ। इसे हमें बिल्कुल पतला बेलना है और कोशिश करें कि आप इसे रेक्टेंगुलर शेप में बेलें। इससे क्या होगा, आसानी रहेगी समोसे बनाने में और एक बार में आप छः समोसे बना पाएंगे। और अगर आप इसे और भी बड़ा बेलते हैं तो और भी ज़्यादा समोसे एक बार में बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे बिल्कुल पतला बेल रही हूँ, जैसे समोसे की शीट होती है बिल्कुल पतला, जितना पतला रखेंगे ना उतने अच्छे क्रिस्पी समोसे आपके तैयार होने वाले हैं। तो कहीं से मोटा कहीं से पतला नहीं होना चाहिए, हर जगह से बराबर बेलें। तो यहाँ पे मैंने बेल लिया इसे। अब यहाँ पे मैं पिज़्ज़ा कटर का इस्तेमाल कर रही हूँ इसे रेक्टेंगल शेप देने के लिए। आपके पास नहीं है पिज़्ज़ा कटर तो आप चाकू का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चारों तरफ से इस तरीके से जो एक्स्ट्रा पार्ट है वो हम कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से रेक्टेंगल शेप दे देंगे। अब मैं आपको दिखाती हूँ इसे कैसे कट करना है। यहाँ से मैंने इसे दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया और यहाँ से मैं इसे तीन पार्ट्स में डिवाइड करूँगी। ये देखिए, तो इस तरीके से हमारे एक बार में छः समोसे तैयार हो जाएंगे और बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता, मतलब इतनी जल्दी ये समोसे तैयार हो जाते हैं। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चों को तो ये बहुत पसंद आने वाली है और बड़ों को भी। एक तो जल्दी तैयार हो जाते हैं, देखने में बहुत सुंदर लगते हैं और खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी थोड़ी स्टफिंग रख दी है इसके ऊपर। अब मैं आपको दिखाती हूँ इसे फोल्ड कैसे करना है। तो चारों तरफ पहले तो मैं इसके पानी लगा लूँगी ताकि ये अच्छे से चिपक जाए, कहीं से भी खुले नहीं। तो यहाँ पे ये देखिए चारों तरफ से मैंने पानी लगा लिया है। अब ये दो कॉर्नर्स को मैं पकड़ के आपस में जोड़ने वाली हूँ, आपको दिखाती हूँ इस तरीके से। इनके साइड्स को हमें जोड़ देना है, कोनों को उठाना है और साइड्स को इस तरह से जोड़ देना है।
ये देखिए, यहाँ से भी मैं जोड़ देती हूँ। तो ये इसके चार कोने तैयार हो गए हैं। तो ये समोसा देखिए कितना आसान है, फटाफट से मैंने बना लिया। तो इस तरीके से आप एक बार में छः छः समोसे तैयार कर सकते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो कभी भी आपके बच्चे डिमांड करें समोसे खाने की या घर में मेहमान आ जाएं तो आप इस तरीके से ये समोसे तैयार कर सकते हैं। तो एक मैं आपको और बना के दिखा देती हूँ। तो ये देखिए कितना बढ़िया, इसे अच्छे से चिपकाइएगा, कहीं से खुले नहीं फ्राई करते टाइम। एक और मैं आपको दिखा देती हूँ, बहुत ही आसान है। ये देखिए चारों तरफ से मैंने पानी लगाया और इसके जो दो कॉर्नर्स हैं इन्हें मैंने पकड़ के आपस में इस तरह से जोड़ दिया। अब तीसरा कोना उठाएंगे, इधर की साइड जोड़ देंगे। अब चौथा उठाएंगे तो दोनों साइड्स को जोड़ देंगे आपस में। तो ये हमारा दूसरा समोसा भी तैयार हो गया। इस तरीके से आप फटाफट से सारे समोसे तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ये सारे भी तैयार कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मेरे ये एक बार में छः समोसे तैयार हो गए। इन्हें मैं फ्राई करके निकाल लेती हूँ, फिर मैं बाकी के बाद में तैयार करूँगी। तो यहाँ पे मैं तेल ले रही हूँ और यहाँ पे मैं Disano का extra light olive oil ले रही हूँ, क्योंकि हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कम करता है। तो यहाँ पे मैं तेल डाल दूँगी काफ़ी सारा इसके अंदर, क्योंकि फ्राई करने के लिए हमें थोड़ा ज़्यादा तेल की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे करीब आधी कढ़ाई मैंने ये तेल ले लिया है। तेल को हमें अच्छे से तेज़ गर्म करना है। यहाँ पे मैंने छोटा सा टुकड़ा डाला था मैदा का इसके अंदर चेक करने के लिए कि तेल कितना गर्म है। तो ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुका है, यानी कि तेल हमारा अच्छे से तेज़ गर्म है। अब इसके अंदर मैं समोसे ऐड कर देती हूँ और समोसे ऐड करने के बाद आपको जो गैस है वो लो मीडियम पे कर देनी है, तभी जो आपके समोसे हैं वो खस्ता बनेंगे। तो तेल यहाँ पे तेज़ गर्म है और एकदम गैस को मैंने लो मीडियम पे कर दिया है और धीरे धीरे मैं इसे फ्राई करती रहूँगी गोल्डन ब्राउन होने तक। तो पहले थोड़ी देर एक साइड से पकने दीजिए, उसके बाद ही आप इसे पलटें। तो यहाँ पे ये हल्का सा नीचे पक चुका है, अब मैं इसे धीरे से पलट दूँगी। तो इस तरीके से आप इसे लो मीडियम फ्लेम पे धीरे धीरे पकाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लें। तो यहाँ पे इनका कलर जो है वो बहुत ही अच्छा आ चुका है। तो अब मैं इन्हें निकाल लेती हूँ। काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं और देखने में बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है। तो इन्हें मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। आप इसे चाहे तो टिश्यू पेपर पे निकाल लें ताकि इसका जो तेल है वो भी निकल जाए। मैं फिर से डाल देती हूँ बाकी समोसे। जितनी देर में समोसे फ्राई हो रहे थे उतनी देर में मैंने बाकी के समोसे भी तैयार कर लिए। तो देखा कितना कम टाइम लगता है इन समोसों को बनाने में। तो अब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, अगर बच्चे कुछ खाने को मांगे तो आप इन समोसों को फटाफट बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरे सारे समोसे कितनी जल्दी रेडी हो गए हैं। तो इन्हें भी मैं फ्राई करके निकाल लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कैसे बने हैं।
ये देखिए, एक आध समोसा अगर खुल जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हो सकता है वो कहीं से चिपका ना हो। तो ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ कितना khasta samosa बना है। ये देखिए कितने खस्ता और बहुत ज़्यादा टेस्टी, इसकी जो लेयर है वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और खस्ता है। एक बार इन समोसों को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, लिख के बताइएगा फैमिली को कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा।